Hello students, welcome to Adroit competitive classes. Adroit competitive classes में आपका स्वागत है भाई, ठीक है। और आपको पता है हम केमिस्ट्री पढ़ रहे थे, आज हमारी इकतीसवीं क्लास है, थर्टी वन क्लास है हमारी, और इससे पहले हमारी तीस क्लासेस हो चुकी हैं। हमारी ट्वेंटी नाइन्थ क्लास से आपकी केमिस्ट्री स्टार्ट हुई थी और उससे पहले हमारी ट्वेंटी एट क्लास, आपकी ट्वेंटी एट क्लास आपकी बायोलॉजी की पड़ी हुई है। तो जो बच्चे आज नए जुड़े हैं वो ये काम करें कि सारी बायो की अपनी क्लासेस जो हैं वो कंप्लीट कर लें, ठीक है। और बायो में देखो, बायो में मैंने आपको अलग तरीके से कराया है, बायो में मैंने आपको कंटेंट दिया है, बायो में मैंने आपको कंटेंट दिया है जो कि क्लास में देना पॉसिबल है, ठीक है। और कंटेंट प्लस पी वाई क्यू, वहाँ पे आपको पी वाई क्यू की आ, वो नंबरिंग आपको कम आ, देखने को मिलेगी, लेकिन जो मैंने आपको कंटेंट बायो का दिया है ना, उसी में से आपको ये रहेगा कि उसी में से आपको मैक्स टू मैक्स क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे बायो के, ठीक है। तो वहाँ पे आपको पी वाई क्यू कम कराया मैम ने, ये चीज़ सोच के टेंशन लेने वाली कोई दिक्कत वाली बात वहाँ पर नहीं है। और अब हम हमारा केमिस्ट्री पे मूव कर गए हैं। केमिस्ट्री अब अभी हमने स्टार्ट कर दिया था अपनी उनतीसवीं क्लास से, ठीक है। दो क्लासेस आपकी केमिस्ट्री की हो चुकी हैं और आज आपकी केमिस्ट्री की तीसरी क्लास है और टोटल अगर आपकी देखें तो आज इकतीसवीं क्लास है, ठीक है भाई। तो आप लोग, अच्छा केमिस्ट्री में मैं क्या कर रही हूँ, केमिस्ट्री में मैं देखो मैं क्लास में आपको कंटेंट नहीं दे सकती हूँ। आपको पता है जो जिन बच्चों ने केमिस्ट्री पढ़ रखी है कि केमिस्ट्री को समझाने में समय लगता है और इतना समय अभी आपके पेपर में नहीं है कि मैं आपको इन डिटेल केमिस्ट्री करा सकूं, इसीलिए मैंने ये सोचा है कि मैं आपको max to max PYQ questions आपको क्लास में जो है वो सोल्व कराऊंगी। क्लियर है भाई? तो आगे बढ़ते हैं। ये हमारा पांचों टीचर्स हम आपके लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं भाई, बिल्कुल फ्री बैच है आपका, यूट्यूब पे स्टार्ट आपका हो रखा है, चल रहा है, ठीक है। पिछले तीस दिन से आपकी क्लासेस हो रही हैं यूट्यूब पे और आपकी ग्यारह बजे क्लासेस जो हैं वो स्टार्ट हो जाती हैं डेली रूटीन से, और सारे टीचर्स आपको बहुत अच्छे से पढ़ा रहे हैं। बहुत सारे सब्जेक्ट के आपको प्रैक्टिस सेट भी देखने को मिल रहे होंगे, ठीक है। और शाम को अभी सुबह ग्यारह बजे से लेकर शाम को सात आठ बजे तक आपको कंटिन्यूसली क्लास जो है वो आपको देखने को मिलेंगी चैनल पे। तो मेक श्योर करें कि आप प्रेजेंट रहें, ठीक है। जो नए बच्चे हैं वो अपना चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, ठीक है। हमारा बैच का नाम क्या है? हमारे बैच का नाम है SSC GD mission safalta बैच, जिसमें हमारा टारगेट है कि हम सारे टीचर्स टीचर्स आपको अपना अपना सिलेबस जो है वो सिक्सटी डेज में कंप्लीट करा देंगे। क्लियर है भाई? आगे बढ़ते हैं। ये हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, ozone is an allotrope of. मैंने आपको परसों की क्लास में ही बताया था कि जो आपका ओजोन होता है, आपके ऑक्सीजन क्या होती है, ओ टू, लेकिन ओजोन को क्या कहते हैं, ओ थ्री। तो ये ऑक्सीजन से मिलके बना होता है। ऑक्सीजन में क्या होता है, आपके ओ के दो मॉलिक्यूल जुड़े होते हैं और ओ थ्री में यानी कि ओजोन में आपके मॉलिक्यूल तीन जुड़े होते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा, answer is B, option number B is the right answer. मतलब ऑक्सीजन आपका इस सवाल का आंसर हो जाएगा।
अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। How many protons are there in a lithium nucleus? तो लिथियम का जो न्यूक्लियस होता है उसमें कितने प्रोटॉन होते हैं? देखो मैंने आपको परसों ही कॉन्सेप्ट में बताया था कि जो एटम होता है उसके बीच में क्या होता है, न्यूक्लियस होता है, नाभिक होता है, और नाभिक के अंदर आपके प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, और उसके चारों तरफ आपकी क्या होती है, उसके चारों तरफ आपकी शेल होती है, ऐसे करके शेल होती है, ऐसे करके। और इस शेल में क्या होता है, इस शेल में आपके बाहर जो है वो इलेक्ट्रॉन्स आपके घूमते रहते हैं। इन शेल में आपके क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स आपके ऐसे करके घूमते रहते हैं। तो इन्होंने पूछा है कि लिथियम के न्यूक्लियस में कितने आपके क्या होते हैं, कितने आपके प्रोटॉन्स होते हैं, यानी कि पॉजिटिव चार्ज कितना होता है। तो आंसर इज आपके कितने होते हैं, थ्री, आपके थ्री प्रोटॉन्स आपके लिथियम आयन में होते हैं। तो option number D is the right answer. ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। What is the atomic number of nitrogen? Nitrogen का एटॉमिक नंबर पूछा है, तो नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या है? एटॉमिक नंबर का मतलब क्या होता है? एटॉमिक नंबर का मतलब होता है कि जितना एटम में मास है, जितना एटम में, एटॉमिक नंबर का मतलब है नंबर ऑफ प्रोटॉन। ठीक है, तो एटॉमिक नंबर का आ, मतलब क्या होता है, नंबर ऑफ प्रोटॉन होता है। ठीक है, और नाइट्रोजन में आपके एटॉमिक नंबर कितने होते हैं, सेवन होते हैं। Nitrogen is a non metal, nitrogen एक Non Metal है, आपको पता है नाइट्रोजन किस में आता है, गैस में आता है। ठीक है, तो ना Non Metal आपका हो गया। The lightest member of group fifteen, group fifteen के अंडर ही आता है पीरियोडिक टेबल में। अब पीरियोडिक टेबल को साथ साथ खोल के बैठे। नाइट्रोजन को डिस्कवर किसने किया था? नाइट्रोजन को डिस्कवर किया था आपके रदरफोर्ड ने, डैनियल रदरफोर्ड ने। कब किया था? सेवनटीन सेवेंटी सेवन में, सेवनटीन सेवेंटी टू में। ठीक है, तो ऐसे करके आपको पता होना चाहिए नाइट्रोजन के बारे में जितने भी आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। आगे बढ़ते हैं भाई। अगला सवाल है, due to which property of iron a piece of hot iron can be beaten into a knife. तो आपका ये पूछा गया है कि लोहे के किस गुण के कारण गर्म लोहे के टुकड़े को पीट पीट कर पीट पीट कर एक चाकू बनाया जाता है। तो मैंने आपको बताया था कि पीटने वाली कौन सी होती है प्रॉपर्टी, तो पीटने वाली प्रॉपर्टी होती है आघात वर्धनीयता, आघात वर्धनीयता। ठीक है, आपकी लक्षण कौन सी होती है, आपकी चमकने वाली होती है। डक्टाइल कौन सी होती है, तन्यता होती है। डक्टाइल में क्या होता है, आपका वायर में चेंज करते हैं, किसी भी मेटल को वायर में चेंज करते हैं। ठीक है, सोनोरिटी क्या होता है, सोनोरिटी मतलब आपका आवाज़ देती है कि मान लिया किसी मेटल को किसी चीज़ से पीटा जाए, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि किचन से आपने एक थाली ली या एक प्लेट ली या एक परात ली और उस पर आप पीछे उसको उल्टा करके उस पर चम्मच मार रहे हो, ठीक है, उस पर चम्मच से आप क्या कर रहे हो, आघात कर रहे हो, तो चम्मच से जो आप आघात कर रहे हो तो वो सोनोरिटी आपका हो गया। आगे करके देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, which of the following is a low grade brown coal that is soft with high moisture content. इसमें पूछा है कि कौन सा निम्न श्रेणी का भूरा कोयला है जो उच्च नमी की मात्रा के साथ नरम होता है, तो आंसर इज लिग्नाइट। इसमें पूछा है लो लेवल का, तो लिग्नाइट हमारे, हमारे पास क्या होते हैं, हमारे पास आपके चार तरीके के कोल होते हैं, एक बिटुमिनस होता है, एक एंथ्रेसाइट होता है, एक पिट होता है, एक लिग्नाइट होता है। तो लिग्नाइट इसमें से सबसे लो लेवल का कोयला होता है। यहाँ पे देखो lignite is a low grade brown coal that is soft with high moisture content. Lignite coal और ब्राउन कोल, मतलब लिग्नाइट, uh, कोयले को ही ब्राउन कोल जो है वो कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, which of the following minerals has nurse, ये क्या लिखा है, किरस, किसेराइट, किसेराइट एज इट्स और। तो इसमें से किसेराइट जो है वो किसका और है ये पूछा गया। आपको पता है कि और बहुत सारे होते हैं, तो किसेराइट आपका किसका और है, किसेराइट आपका मैग्नीशियम का और है, ठीक है, मैग्नीशियम सल्फेट मिनरल होता है इसमें, और इसी तरीके से मैग्नीशियम का कोर होता है। अगले सवाल पे बढ़ते हैं, identify the alloy among the following of which lead is component. Lead पूछा है इसमें, मतलब सीसा। तो सीसा जो है वो एक घटक है, उसकी मिश्र धातु का जो है आपको पहचान करना है, तो उसकी मिश्र धातु आपकी होती है सोल्डर। सोल्डर, सोल्डर एक फ्यूज वायर होता है जो आपके स्विच वगैरह में लगाया जाता है, जिसमें आपका लेड को जो है वो मिलाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इसमें मिश्र धातु होती है तो ये भी पता होना चाहिए सोल्डर में क्या-क्या मिलता है। तो देखो सोल्डर में आपका एल्यूमिनियम मिलता है, निकल मिलता है, कोबाल्ट मिलता है, तो ऐसे करके आपका सोल्डर में चीज़ें मिलती हैं। सॉरी एक मिनट, सोल्डर में आपका टिन एंड लेड मिलता है। ये एल्निको में क्या-क्या मिलता है ये पूछा गया, एल, एल, एल्यूमिनियम, निकल और कोबाल्ट, ये शॉर्ट फॉर्म इन्होंने दी हुई है। Which of the following is one of the metal use in LED? LED मतलब आपकी जैसे टीवी एलईडी है वैसे करके एलईडी। सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजी, तो इनमें क्या यूज होता है, इनमें यूज होता है गैलियम। इनमें क्या यूज होता है, gallium. Option number C is the right answer, gallium. Gallium is one of the most metal used in LED semiconductor technology. Gallium is metallic material that is found in a trace element, element in coal, bauxite and other minerals. मतलब आपका जो, अ, गैलियम है वो कहाँ कहाँ मिलता है, तो गैलियम जो है वो आपको, गैलियम एक धातु की सामग्री है जो कोयले में, बॉक्साइट और अन्य खनिजों के एक ट्रेस तत्व के रूप में पाया जाता है। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। Which of the following metals react with the moist carbon dioxide in the air and slowly loses its shine, brown surface and gains a green coat? आपको पता है कि इसमें से ग्रीन कॉट किस पे आती है? तो ग्रीन कॉट हमारी आती है कॉपर पे। अगर आपके पास कोई भी तांबे की चीज़ है, अगर आपके पास कोई भी तांबे की चीज़ है तो वो अगर रखी रहेगी रखी रहेगी तो आपने देखा होगा कि उस पर हरे रंग की लेयर आ जाती है। तो वही पूछा गया है इसमें सिंपल सा कि हरे रंग की लेयर आपकी किस पे आ जाती है, तो कॉपर पे आपकी हरे रंग की लेयर आ जाती है। Which one of the following feature is not shown by metal? तो इसमें से जो है वो मेटल कौन सा फीचर शो नहीं करता है? आपको पता है कि can be pounded into shape, आकार में बढ़ाना, बढ़ा सकते हैं, तार में ढालना, ढाल सकते हैं। ऊष्मा के भी सुचालक होते हैं, हमने अभी पढ़ा, हीट कंडक्ट होते हैं, तो दिखने में उदासीन पर नहीं होते, लुक्स डल नहीं होते, क्योंकि वो तो चमकदार होते हैं। आपके जो धातु होते हैं वो क्या होते हैं? वो चमकदार होते हैं, तो नहीं पूछा था इन्होंने। अगला है, what is the atomic number of the element einsteinium? तो आइंस्टीनियम का एक एलिमेंट नंबर पूछा है और उसका परमाणु क्रमांक क्या होता है? परमाणु क्रमांक होता है 99। आइंस्टीनियम का परमाणु क्रमांक आपका 19 होता है। आइंस्टाइन के टाइम पे इसकी खोज हुई थी, तो उसी उसी पे इसका नाम जो है वो रख दिया गया है, ठीक है। और ये एक्नॉइड सीरीज का एक आपका पीरियोडिक टेबल में एक एलिमेंट है, एक्नॉइड सीरीज का, ठीक है, एक्नॉइड श्रृंखला। हम पीरियोडिक टेबल में थोड़ा सा इन चीज़ों को बहुत अच्छे से देख लेंगे कि कौन सी कौन सी सीरीज है, ठीक है, तो टेंशन मत लेना। Which of the following is example of a pair of isobar? तो इसमें से आइसोबार का पेयर पूछा है, समभार की जोड़ी। तो समभार की जोड़ी इसमें है कैल्शियम और आर्गन, ठीक है। समभार की जोड़ी क्या है? कैल्शियम और आर्गन। समभार की जोड़ी मतलब जिनके आपके एटम में सेम भार है, तो सेम भार आपका कैल्शियम में है, इनका सेम मास नंबर है, लेकिन एटॉमिक नंबर सेम नहीं है, मास नंबर सेम है, तो मास नंबर सेम है तो समभार की जोड़ी पूछा है, ठीक है। What is the symbol of tin? Tin का सिंबल क्या है? एस एन। बहुत आसान क्वेश्चन है। टिन का सिंबल क्या है? S N. एस आई तो सिलिकॉन का है, ये टेलेरियम का है, ठीक है, ऐसे करके तो एस एन जो है वो ये देखो टिन का है, एस आई आपका किसका है? सिलिकॉन का है, ये आपका टाइटेनियम का है और ये आपका टेंटलम का है, टेंटलम, ठीक है। और ये पीछे इनके क्या दिए हुए हैं? ये पीछे इनके एटॉमिक नंबर दिए हुए हैं। हमेशा पीछे अगर कुछ लिखा रहेगा तो एटॉमिक नंबर लिखा रहेगा। Which is the rarest element? Rarest element कौन सा है? मतलब जो बहुत कम ही पाया जाने वाला है एलिमेंट, तो वो है एस्टेटाइन, ठीक है। जितने भी हमारे पीरियोडिक टेबल में आपके तत्व हैं उसमें से सबसे दुर्लभ तत्व कौन सा है? एस्टेटाइन है। Astatine is the rarest element.
in the earth crust occurring only as decay product of various heavier elements. Astatine पृथ्वी की ऊपरी परत में सबसे दुर्लभ तत्व है जो केवल विभिन्न भारी तत्वों के क्षय उत्पाद के रूप में होता है। एस्टेटाइन के सभी समस्थानिक अल्पकालिक होते हैं, मतलब कि बहुत कम समय के लिए उपलब्ध होते हैं और जब तक हमें वो मिलते हैं, खोजते हैं, तब तक उनका डिके हो जाता है, वो नष्ट हो जाते हैं। Which of the following is used as a substitute of mercury in thermometers? आपको पता है कि थर्मामीटर जो मुंह में डाल के बुखार चेक करते हैं, है ना, तो उसमें क्या होता है, उसमें मरकरी होता है, एच जी, यानी कि हाइड्रागायरम उसमें होता है। तो हाइड्रागायरम की जगह हम उसमें क्या यूज़ करना च-, अ, क्या यूज़ करने वाले हैं, तो, अ, गैलिस्टन हम उसमें यूज़ करने वाले हैं। मतलब उसका आपने, इन्होंने ये पूछा है कि उसका सब्सटीट्यूट क्या है, मतलब उसकी जगह हम क्या यूज़ करते हैं। अब देखो किसी भी चीज़ के सब्सटीट्यूट की क्या ज़रूरत होती है, क्योंकि हमारा, हम क्या करते हैं, हम अपने थर्मामीटर को जो नॉर्मली हम थर्मामीटर यूज़ करते हैं, नॉर्मली जो हम थर्मोमीटर यूज़ करते हैं घर में, हम उसको मुंह में डालते हैं। आपको पता है हम उसको मुंह में डालते हैं। अब लेकिन थर्मामीटर में क्या है, मरकरी है। थर्मामीटर में क्या है, मरकरी है, और मरकरी एक पॉइजनस एलिमेंट होता है, यानी कि एक आपका जहरीला पदार्थ होता है। तो इसीलिए उसका सब्सटीट्यूट ढूंढा जा रहा था, उसका सब्सटीट्यूट मिल गया है गैलिस्टन, और जो सब्सटीट्यूट है वो नॉन टॉक्सिक है, इसीलिए क्योंकि उसको ढूंढा जा रहा था, क्योंकि वो जहरीला नहीं है, इसीलिए उसको आराम से यूज़ अप किया जा सकता है। अगला सवाल है, name the only metal that is antibacterial. ऐसा कौन सा मेटल है जो एंटीबैक्टीरियल है, मतलब कि जिस पे बैक्टीरिया नहीं आते, तो वो है कॉपर और कॉपर के एलॉयज, कॉपर के और कॉपर और कॉपर के जितने भी एलॉयज हैं वो सारे आपके एंटीबैक्टीरियल में आते हैं। अगला सवाल है, how many types of isotopes does scandium have? तो आंसर आ जाएगा थर्टीन। थर्टीन आइसोटॉप्स होते हैं स्कैंडियम के, ठीक है। और ये इसके मैक्स है, और ये क्वेश्चन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और पेपर में बहुत पूछा जाता है, रटने वाला सवाल है एकदम, ठीक है। स्कैंडियम के थर्टीन आइसोटॉप्स हैं। Which among of the following is a cation? Cation, uh, कौन सा है इनमें से? तो आंसर आ जाएगा अमोनियम, ठीक है। अमोनियम जो है वो धन आयन है। अमोनियम, अ, जो है वो कैटायन मतलब पॉजिटिवली चार्ज वाले आपके आयंस रिलीज करता है। प्रोटियम, ड्यूटेरियम और titanium as a naturally occurring isotopes of hydrogen. बहुत ही आसान सवाल, मतलब बहुत बहुत आसान सवाल, इतना आसान सवाल कि इससे आसान सवाल कुछ आपका हो नहीं सकता। ध्यान से देखो, जब भी हमारी सेम चीज़ के आइसोटॉप्स होते हैं, सेम चीज़ आपकी होती है, लेकिन उनका एटॉमिक नंबर चेंज होता रहता है। जैसे इसका एक, इसका दो, इसका तीन, तो इन चीज़ों को कहते हैं आइसोटोप्स। ध्यान से सुनने वाली बात है, आइसोटोप्स। तो ऐसे करके जो हाइड्रोजन है वो हमारे पास तीन टाइप की हाइड्रोजन होती है और ये तीन आपके हाइड्रोजन के आइसोटोप्स हो गए। तो हाइड्रोजन जो पहला है वन वन वाला, उसको कहते हैं प्रोटियम, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं प्रोटियम। दूसरा जो है उसको कहते हैं ड्यूटेरियम, उसको कहते हैं ड्यूटेरियम। और तीसरा जो है उसको कहते हैं ट्राइटियम, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं ट्राइटियम। क्लियर है भाई? तो ऐसे करके आपके आइसोटोप्स जो हैं वो किसी भी धातु के गिने जाते हैं। और इसी तरीके से आपके आइसोटोप्स जो हैं किसके, इसी तरीके से आपके जो ये हमने क्वेश्चन अभी किया था स्कैंडियम, स्कैंडियम के आइसोटोप्स भी तेरह हैं। इसी तरीके से स्कैंडियम के आइसोटोप्स हैं थर्टीन। अगले सवाल पे बढ़ते हैं, constant in an alloy of copper and, जो कांस्टेंट है वो कॉपर और किसका एलॉय है, तो आंसर क्या आ जाएगा, आंसर इज सी, यानी कि आपका निकल, निकल और आपका कॉपर का आपका मिश्र धातु है कांस्टेंट, ठीक है। और इसमें पूछा भी होगा, इसमें बताया भी होगा इसमें, ठीक है। Constant is a copper nickel alloy also known as eureka. देखो इसका एक और नाम मिल गया, अगर आगे पेपर में यूरेका भी लिखा आ सकता है। इसमें 55% कॉपर मिलाया जाता है, 45% इसमें निकल मिलाया जाता है। तो भाई हमारे क्वेश्चंस जो हैं वो आज के ख़त्म हो गए हैं, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। आज की क्लास के लिए thank you so much. Next class में हम अगले टॉपिक के साथ मिलेंगे, ठीक है। आपने नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे और नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या रहेगा, नेक्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा एसिड बेस एंड सॉल्ट। तो उसके भी हम बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व करेंगे। केमिस्ट्री और फिजिक्स में मैं आपको कोशिश कराऊंगी कि मैं जितने हो सके आपको क्लास में मिक्स टू मिक्स पीवाईक्यू ही सॉल्व कराऊँ, ठीक है भाई, क्योंकि थोड़े से टाइम में कंटेंट देना जो है वो पॉसिबल नहीं है। और अभी आपका पेपर इतना नज़दीक है कि बच्चे अपना सिलेबस रिवाइज़ कर रहे होंगे, तो रिवीजन के टाइम पे आपको जितने हो सके पीवाईक्यू देना ही एक बेटर ऑप्शन रहता है, ठीक है भाई। तो thank you so much, next class में मिलते हैं।